हाँ जी बच्चों, तो अब हमारा टॉपिक है कि फेट money किसे कहते हैं। तो फेट money किसे कहते हैं? ये एक ऐसी करेंसी जो इशू बाय गवर्नमेंट होती है, जिसको गवर्नमेंट इशू करती है। अब एक बात समझने की कोशिश कीजिएगा कि मैं आ, आपको कोई एक वचन देता हूँ, प्रॉमिस करता हूँ कि मैं आपको एक लाख रुपए दूंगा, एक कागज पे लिख के मैंने आपको प्रॉमिस दे दिया, बट ये प्रॉमिस जो है ये मैंने किया है, गवर्नमेंट ने नहीं किया है। वो जो कि गवर्नमेंट प्रॉमिस करती है ना, जो गवर्नमेंट इशू करती है, उसको हम क्या कहते हैं? फेट money कहते हैं। अब आप कहोगे सर सारी की सारी money तो गवर्नमेंट ही इशू करती है। हाँ बिल्कुल सही। आपको डिफरेंस बताता हूँ कि क्या है। एक होता है लीगल टेंडर, एक होता है फेट money. तो लीगल टेंडर फेट money में भी डिफरेंस होता है। देखिए लीगल टेंडर क्या होता है, जो कि गवर्नमेंट ऐसी money जो गवर्नमेंट इशू तो करती है, लेकिन वो अभी के टाइम पर वो अगर आप उसको आ, वो एक्सेप्टेबिलिटी भी उसके अंदर है, लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं, तो एक्सेप्टेबिलिटी के भी वो फॉलो करता है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो अगर मेरे पास में आ, अभी इस समय जो सौ का नोट है, ये क्या है, ये गवर्नमेंट ने इशू करा, और अगर मैं किसी दुकानदार को दूंगा, कोई सामान लूंगा, तो क्या उसको एक्सेप्ट करेगा? ये एक्सेप्ट करेगा। जिसमें दोनों ही फीचर पाए जाते हैं, गवर्नमेंट भी इशू करे और लोग उसको एक्सेप्ट भी करें, तो एक्सेप्टेबिलिटी भी उसमें फॉलो हो, उसको हम जो है लीगल टेंडर कहेंगे। अब आप कहोगे सर वो तो सारी करेंसी में ही होता है। नहीं, आप देखो जो हजार का जो आ, जो नोट है, जो एक हजार रुपये का नोट जो कि अब नहीं चल रहे हैं, डिमोनेटाइज जिसको किया गया है, किसका? थाउजेंड रुपीज का नोट, पता है ना आपको, है ना? हजार रुपये का नोट याद है ना आपको वो टाइम, ठीक है, जो एक हजार रुपये का नोट करा डिमोनेटाइज, तो हजार रुपये का नोट भी गवर्नमेंट ने इशू करा कि वो तो वो हमने घर में थोड़ी बनाया था, इशू किसने किया था? वो गवर्नमेंट ने इशू किया था। तो फेट करेंसी तो हो गई, वो फेट money तो हो गई, लेकिन वो लीगल टेंडर नहीं है आज के टाइम में। अगर आप उस हजार रुपये के नोट आपके पास घर में पड़े हुए हो, अगर आप उसको चलाने के लिए जाओगे तो कोई लेगा, कोई एक्सेप्ट करेगा उसको? नहीं करेगा। तो वो थाउजेंड रुपीज का नोट भी फेट money है और आज दो हजार का नोट भी फेट money है, लेकिन लीगल टेंडर टू थाउजेंड का नोट होगा, ना कि थाउजेंड का होगा। क्यों? क्योंकि थाउजेंड के नोट अभी इस समय एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो लीगल टेंडर का मतलब क्या, जो कि अभी लोग उसको एक्सेप्ट करे और गवर्नमेंट उसको इशू करे, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लीगल टेंडर बोलते हैं। और फेट money इसको गवर्नमेंट इशू करे। तो आपको समझ में आया कि फेट money क्या होता है? क्लियर है? तो ये वही बात कह रहा है कि fiat money gets its the value from a government order. इसकी वैल्यू कहां से डेवलप होती है? गवर्नमेंट ऑर्डर से। अब एक बात है कि हाँ मुझे मालूम है कि मेरा और आपका रिलेशन बहुत अच्छा है, आप मुझे बहुत समय से जानते हो, आप मेरी ईमानदारी के बारे में भी जानते हो कि भैया ये बहुत ईमानदार है, ये पर्सन ऐसा है कि जान जाए लेकिन वचन नहीं जाए। अगर ये लिख के दे रहा है कि मैं आपको एक लाख रुपए दूंगा कागज पे अगले साल, तो बिल्कुल डेफिनेटली मुझे मिल ही जाएगा। लेकिन वो गवर्नमेंट ने ऑर्डर नहीं दिया है, वो इंडिविजुअल मैंने दिया है, उसको आप एक फेट money नहीं कहोगे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो fiat money gets its value from a government order. ये वैल्यू कहाँ से क्रिएट होती है इसकी? Government order. अगर आप पैसे देखोगे तो पैसे पे लिखा नहीं रहता है क्या? पैसे हैं भी या नहीं है, देखता हूँ कुछ तो। हाँ जी देखिए, जो आप ये करेंसी गवर्नमेंट ने इशू करा है, है ना, फिएट money. अब यहाँ पर ये ऑर्डर बाय गवर्नमेंट है आपके पास में, आप देखेंगे क्या है, साइन है, क्या लिखा हुआ है इस पे अगर आप देखेंगे, I promise to pay the bearer the sum of the one hundred rupees. जिसके पास में भी ये होगा बियरर, जैसे मेरे पास में ना तो मैं बियरर हूँ, ठीक है ना, तो ये आरबीआई के गवर्नर, मतलब गवर्नमेंट क्या कह रही है कि मैं प्रॉमिस करता हूं कि मैं इसको सौ रुपए दे रहा हूं, और अपने प्रॉमिस के नीचे से क्या करा, सिग्नेचर भी कर दिया, लिखा हुआ है ना ये, क्लियर है। तो ये हमारा जो है फिएट करेंसी है, इसकी वैल्यू डेवलप हुई किसकी वजह से, गवर्नमेंट की वजह से। इस पर अगर साइन ना हो ना, गवर्नर का प्रॉमिस ना हो, तो ये फिर नहीं चलेगा, इसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती है। इसकी वैल्यू डेवलप कौन कर रहा है, गवर्नमेंट। मेरी बात समझे? अब आप मान लो कि मैं आप, आ, मैं आपकी फीस नहीं ले रहा हूँ, आपने मुझे पैसे दिए सर्विस के बदले में, वो नोट जो कि असली है, जो कि गवर्नमेंट प्रॉमिस कर रही है, मैंने लेने से मना कर दिया, मैं नहीं ले रहा भैया पैसा, मुझे बदले में वो सामान ला के दे दो। आप जाओगे थाने में कंप्लेन करोगे, आप एविडेंस दे दोगे कि मैं इनको फीस दे रहा था, पर इन्होंने पैसा लेने से मना कर दिया, जबकि पैसा आप चेक कर लो, असली है, सब कुछ है, गवर्नमेंट प्रॉमिस कर रही है, तो मेरे पर जो है लीगल एक्शन हो जाएगा, पुलिस मुझे, अ, जो है अरेस्ट कर लेगी, कोर्ट में केस भी चलेगा, और मैं यहाँ पर जो है गिल्ट भी प्रूफ हो गया तो उस पर जो है मुझे पेनल्टी भी देनी पड़ सकती है, जेल भी हो सकती है। बात समझे, क्लियर है? तो इसकी वैल्यू डेवलप कौन कर रहा है, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट कर रहा है ना इसकी वैल्यू डेवलप, समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं आप? तो ये वही कह रहा है, the fiat money gets its value from a government order to fiat, that the means the government declares the fiat money to be legal tender, which require the all the people and firm within the country to accept it as the means of payment. लोगों को पेमेंट के तौर पर अगर मैं, अगर आप मुझे पेमेंट कर रहे हैं मेरी सर्विस का, तो मुझे एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मैं कहीं सब्जी लेता हूं, उसको मैं पेमेंट कर रहा हूं, तो पेमेंट के फॉर्म में इस करेंसी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा अगर लीगल टेंडर के फॉर्म में है तो। बात समझे नहीं समझे, क्लियर है? By definition value is significantly lower than its face value. Hence, the value of the fiat money is the derived from the relationship between the demand and supply. Bank notes are known to be the earliest the fiat money. Most modern economics are the built on fiat money system. Generally, आज की इकोनॉमी में हम फिएट money से ही चलते हैं, इस रुपये से चलते हैं, बार्टर सिस्टम से नहीं चलते। हम जो है मेटेलिक करेंसी भी आज नहीं चलता कि गोल्ड सोना चांदी हम इस तरीके से चला रहे हैं। क्लियर है जी? तो।
हाँ जी, तो अब हमारे पास क्वेश्चन है थ्रो द, हाँ जी, throw light on the different motives to hold the money. हम पैसे को क्यों होल्ड करते हैं? पैसा है आपके पास में, मेरे पास में भी, आपके पास में भी है, सबकी अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से पैसा है, उसको हम क्यों होल्ड करते हैं? क्या रीजन है होल्ड करने का? पैसा क्यों होना चाहिए हमारे पास में, ताकि आगे फ्यूचर में काम आए। तो वही पॉइंट्स है कुछ टू टू ट्रांजेक्शन मोटिव। पहला फोकस क्या है, पैसा इसलिए चाहिए होता है हमें टू ट्रांजेक्शन मोटिव। लोग कहते नहीं है ऐसे कई बार कि यार सारे पैसे बैंकों में या सारे पैसे इधर उधर नहीं, कुछ पैसे घर में भी होने चाहिए। कहते हैं ना दस बीस पच्चीस तीस हजार रुपये घर में भी होने चाहिए। क्यों? क्योंकि कुछ ट्रांजेक्शन्स करने पड़ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखते हो सुबह आप उठते हैं, कुछ ब्रेकफास्ट के लिए सामान लेकर के आते हैं, है ना, शाम को वेजिटेबल लेकर के आते हैं, ये सब क्या है? ये सब ट्रांजेक्शन तो ही है। तो अब तो गुड्स एंड सर्विसेज को बाय करते हैं तो उसको ट्रांजेक्शन कहते हैं, ठीक है। तो गुड्स एंड सर्विसेज बाय के लिए पैसा चाहिए हमें, जाहिर सी बात है। क्यों होल्ड करते हैं हम पैसा? भैया ट्रांजेक्शन के लिए पैसा होल्ड करते हैं, मतलब किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए हमें पैसा होल्ड करना पड़ता है। तो ये रीजन बताना है। The transaction motive, the transaction motive relate to the need of cash for the current transactions of a personal and business exchanges. कुछ पर्सनल भी होता है, कुछ बिजनेस एक्सचेंजेस भी होता है। पर्सनल एक्सचेंजेस में आप दूध, दही, घी, मक्खन जो भी आप लेते हो, इसके लिए, इस ट्रांजेक्शन के लिए पैसा चाहिए होता है। बिजनेस के लिए भी चाहिए होता है। बिजनेस के अंदर मुझे मार्कर लाना है, पेन लाना है, तो मुझे इसके लिए पैसा चाहिए, मुझे नोट्स बनाने हैं, पैसे चाहिए। क्लियर है? और बिजनेस के अंदर मुझे आ, मेरे पास में स्टाफ है, उसके चाय पानी के लिए, समोसे के लिए पैसा चाहिए। Divide into the income and business motive. The income motive is the mean to bridge the internal between the receipt of an income. It is the and the similarly business motive to defined as the interval between the time and the incurring business cost. वही जो बिजनेस के लिए हमें पैसा चाहिए होता है उसी को हम ट्रांजैक्शंस मोटिव कहते हैं। नेक्स्ट क्या कहता है हमारा? प्रिकॉशंस मोटिव। भैया कुछ पैसे होने चाहिए, वक्त पे काम आ जाए। वक्त पे काम आ जाए का मतलब क्या हुआ? मतलब कोई दवाई की आवश्यकता पड़े, एग्जाम समझाने के लिए कह रहा हूँ। ये एक परिवार में भी हमें प्रिकॉशंस लेना पड़ता है। कोई मेडिकल इमरजेंसी आ जाए तो हमें पैसे की नीड होगी तो हम फटाफट अपना जो ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। सिर्फ फैमिली में नहीं, एक बिजनेस के लिए भी चाहिए होता है। बिजनेस में भी रिस्क होता है। बिजनेस के अंदर भी क्या हो जाता है कई बार कि एक नई अपडेट मशीन आ गई तो मुझे अपने प्रोडक्शन में, प्रोडक्शन को कॉम्पिटिटिव मार्केट से अब मैं एग्जिस्ट करने के लिए मुझे उस न्यू टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा, तो वहाँ पर मुझे उस मशीन को लेने के लिए फटाफट मुझे पैसे खर्चने पड़ेंगे। तो बिजनेस भी चला रहे हैं तब भी पैसा होना चाहिए, और घर चला रहे हैं तब भी पैसा होना चाहिए। किस लिए होना चाहिए? हमारे पास में प्रिकॉशंस मोटिव।
कुछ अनसर्टेनिटी को अफोर्ड करने के लिए हमें पैसे की नीड होती है। बिजनेस में कुछ नुकसान हो गया, पैसा चाहिए। कुछ मशीनरी टूट फूट हो गई, मशीनरी काम नहीं कर रही है, उसके लिए पैसा चाहिए। बात समझे नहीं समझे? तो ये हो गया प्रिकॉशंस मोटिव। और स्पेकुलेशन क्या होता है? स्पेकुलेटिव मोटिव क्या होता है? स्पेकुलेटिव मोटिव होता है कि कई बार तो हम पैसा इसलिए रखते हैं कि हम प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं एक छोटा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मान लीजिए कि बहुत सारे जो हैं, जो सट्टा, जैसे मान लो जो शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं शेयर्स में, कि शेयर्स के प्राइस बढ़ेंगे तो फिर मेरा पैसा बढ़ जाएगा, लगाते हैं ना लोग, वो स्पेकुलेशन कहलाता है। क्या प्रॉफिट, जो लोग पैसा कमाना चाहते हैं, पैसा बनाना चाहते हैं, तो उनको अपने पास पैसा रखना पड़ता है। कहते हैं ना पैसे से पैसा बनता है, है ना, क्लियर है? तो पैसे से पैसा बनाने को ही हम क्या कहते हैं, स्पेकुलेटिव मोटिव कहते हैं। तो जो शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, उसके पास में इन्वेस्टमेंट के पर्पज से, प्रॉफिट अर्न करने के पर्पज से पैसा रखते हैं, उस पर्पज को हम क्या बोलते हैं, स्पेकुलेटिव मोटिव। तो तीन मोटिव हो गया हमारे पास में करेंसी को होल्ड करने के। पहला पहला क्या हो गया, ट्रांजैक्शन मोटिव, दूसरा प्रिकॉशंस मोटिव और तीसरा स्पेकुलेटिव मोटिव। क्लियर है जी? हाँ जी। अब measures of money क्या है? तो मेजर ऑफ money मतलब ये हो गया कि इस समय आपको पता है कि हमारे आ, हमारे इकोनॉमी में एक पॉइंट ऑफ टाइम की, एक पीरियड ऑफ टाइम होता है, एक होता है point of time. Point of time का मतलब हो गया, मैं आप बताता हूँ, मेरे बैंक में इस समय हजार रुपये रखा हुआ है, तो मैंने एक पॉइंट पे बता दिया। अब इस महीने में मैं कितना पढ़ाऊंगा, इसके लिए एक पीरियड ऑफ टाइम की रिक्वायरमेंट है। महीना खत्म होगा तभी पता लगेगा मैंने कितना सिलेबस कवर करवाया है आपका। तो इसे पीरियड ऑफ टाइम कहेंगे, जिसमें प्रोसेस चल रहा है, अभी खत्म होने के बाद ही पता लगेगा भैया कितना होगा। लेकिन मेरे बैंक में कितने पैसे पड़े हुए हैं, ये क्या हुआ, ये पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर हो जाएगा। आपके पॉकेट में कितने पैसे पड़े हुए हैं, कितने साल चाहिए इसको गिनने के लिए, या अभी बता दोगे इमीडिएटली बता दोगे ना, इसे पॉइंट ऑफ टाइम कहते हैं, जिसमें एक बहुत लंबा समय लगेगा, कुछ समय लगेगा, उसको हम पीरियड ऑफ टाइम कहते हैं। तो एक इकोनॉमी के अंदर एक पॉइंट ऑफ टाइम में जितनी भी करेंसी पड़ी हुई है उसे money supply कहते हैं। बात समझे? अब इकोनॉमी में तो बहुत सारे लोग हैं, एक फर्म भी है, एक बैंक भी है, मैं भी हूँ, हम लोग भी हैं, और हमारे घर में भी पैसा पड़ा हुआ है, बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है, अलग अलग जगह पर पैसा पड़ा हुआ है। इन सब पैसे को जो है हम क्या बोलेंगे, money supply बोलेंगे। लेकिन इस money supply को कैसे गवर्नमेंट कैलकुलेट करती है, कैसे गवर्नमेंट हिसाब लगाती है कि हमारी इकोनॉमी में इस समय कितना पैसा है? गवर्नमेंट के पास तो डाटा रहता है, रहता है या नहीं रहता डाटा? गवर्नमेंट गवर्नमेंट में डाटा रहता है। तो सवाल ये कि गवर्नमेंट कैसे इस चीज को मेजर करती है, कैसे पता लगाती है कि भाई इकोनॉमी में कितना पैसा है? तो कुछ स्टेप्स हैं, इन स्टेप्स के थ्रू पता लगाती है। उन स्टेप को M one, M two, M three and M four के नाम से जानते हैं। बात समझे? कुछ स्टेप्स होते हैं जिसको हम M one, M two, M three और एम फोर के नाम से जानते हैं। ये चार स्टेप्स को फॉलो करते हैं और इससे पता लग जाता है कि हमारी इकोनॉमी में कितना पैसा है। बात समझे? क्लियर है? तो अब एम वन स्टेप, जो फर्स्ट स्टेप है उसका नाम एम वन रखा गया है। एम वन में क्या क्या होता है? एम वन में गवर्नमेंट देखती है कि currency and coins with public कितनी है, मतलब कि एक हाउस होल्ड के पास में कितना पैसा पड़ा हुआ है, currency and coins with public. Clear है कि एक हाउस होल्ड के पास में, पब्लिक के पास में कितने पैसे पड़े हुए हैं। जैसे मेरे पास में दो सौ रुपये पड़ा हुआ है, आपके पास में पचास रुपये पड़ा हुआ है, पब्लिक के पास में कितना पैसा पड़ा हुआ है। दूसरा, demand deposit of commercial bank, ये देखती है गवर्नमेंट कि वो ये पैसा तो वो हो गया जो लिक्विडिटी के तौर पर घर में पड़ा हुआ है, ये पैसा कौन सा पैसा हो गया? Currency and coins with the public, ये वो पैसा हो गया जो लिक्विडिटी के तौर पर पब्लिक के पास में है। लाइक like मेरे पास में जो मेरे और आपके पास में जेब में पड़ा हुआ पैसा है, घर में पड़ा हुआ पैसा है वो, और जो हमारे बैंक में सेविंग अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है, बैंक में जो सेविंग अकाउंट में पैसा हो, जो रहता है ना, जो सेविंग अकाउंट में, वो भी ऐसा रहता है जैसे मान लो आपके जेब में पड़ा हुआ है, जब मर्जी आप एटीएम डाल करके निकाल सकते हो। बात समझे या नहीं समझे? हाँ, वो एक अलग बात है कि अगर आपने आरडी करवा रखी है, फिक्स्ड डिपॉजिट करवा रखी है, तो उसमें आपका एक टाइम का आपको वेट करना पड़ता है। फिर आज के टाइम पे तो वो भी आप इमीडिएटली आप उसको ब्रेक करवा सकते हो। बट मैं आपको बता रहा हूँ कि currency and coins with public का मतलब क्या है। वो पैसा जो लोगों के, जो हाउस होल्ड के पास में पड़ा हुआ है घरों में, वो पैसा जो इनका सेविंग अकाउंट में पड़ा हुआ है बैंकों में, कमर्शियल बैंक में, मेरी बात समझे? तो वो पैसा हमारे पास में क्या होगा, currency and coins with public. पहले गवर्नमेंट ये मेजर करती है कि कितना पैसा लोगों के पास में है, कितना पैसा इनका बैंक में सेविंग अकाउंट में है। अब आप सोचोगे बस हो तो गया, इतने तो पैसे होते हैं, और पैसे होते कहाँ हैं भैया? और भी पैसे होते हैं। इन दो जगह के अलावा भी लोग कहीं पैसा और भी रखते हैं। कहाँ रखते हैं? फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं। अगर आप लोगों के सिर्फ घर वाले पैसों को और बैंक में सेविंग अकाउंट वाले पैसे को गिन के बैठ जाओगे तो सारे एफडी वाले पैसे तो छूट ही जाएँगे। छूटेंगे नहीं छूटेंगे? समझ रहे हो क्या पढ़ा रहा हूं? बिल्कुल हैरान होकर देख रहे हो आप। समझ में आ रहा है क्या चल रहा है? क्लियर है? तो वो currency, currency and coins with public, ये समझ में आया ही नहीं आया? क्लियर है? आगे demand deposit of commercial bank, demand deposit of the commercial bank, इसी में आ जाता है आपका। देखिए दोनों चीजें आ गई इसमें। Currency and coins with public, household के घर में कितना पैसा पड़ा हुआ है, demand deposit of the commercial bank. Commercial bank क्या होता है पता है आपको? कमर्शियल बैंक क्या रहता है? कमर्शियल बैंक वो बैंक जिसके अंदर आप अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, जिसका मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना। लाइक एसबीआई, एसबीआई अपना प्रॉफिट कैसे कमाती है बताइए? ये बैंक अपना प्रॉफिट कैसे कमाती है? आपके मन में सवाल आता है कि भैया एक तो ये हमारा पैसा भी रखते हैं, पूरी सिक्योरिटी के साथ में रखते हैं, उसके बाद हमें पैसे पे इंटरेस्ट भी देते हैं, बदले में हम तो कुछ लेते भी नहीं है, तो भैया इनकी कमाई का क्या है? बताओ, बताओ जरा कमाई क्या है इनकी।
ये हमसे जो पैसे लेते हैं लोन पे दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि लाख रुपए बैंक में जमा हुआ, तो लाख रुपए पे उसको पाँच परसेंट पब्लिक को उसका इंटरेस्ट देना है, तो पाँच हज़ार पब्लिक को दे दिया, पंद्रह परसेंट पे इसने किसी को उधार दे दिया उसी हमारे पैसे को, तो पंद्रह हज़ार रुपये उसको मिल गए, तो पाँच हज़ार पब्लिक को चला गया, पंद्रह हज़ार रुपये उसको आए, तो दस हज़ार रुपये उसने बीच में कमा लिया। बात समझे नहीं समझे? तो जो भी बैंक लोगों के पैसे डिपॉजिट करती है और लोन देती है, इसका मतलब समझ आइए वो क्या कर रही है, प्रॉफिट कमा रही है। तो ये सारे के सारे बैंकों को जो जिसका मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना, इसको हम कमर्शियल कहते हैं, कमर्शियल बैंक कहते हैं। तो आप जितने भी बैंक देखते हो ना, ये नहीं कि सरकारी और प्राइवेट बैंक, ऐसा कुछ नहीं है, कमर्शियल बैंक होता है, ठीक है। चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, चाहे पीएनबी हो, चाहे वो आपका एचडीएफसी हो, चाहे आपका वो येस बैंक हो, जितने भी बैंक जिसमें एक आम पब्लिक अपना पैसा डिपॉजिट कर सकती है, जहां से पब्लिक लोन ले सकती है, जो पब्लिक को लोन देती है, उसको हम बोलते हैं कमर्शियल बैंक। तो पहला एम वन में पहले देखिए कि घरों में लोगों के कितना पैसा पड़ा हुआ है। एम वन में क्या देखेगी, एम वन में घरों में कितना पैसा पड़ा हुआ है, क्लियर है। और demand deposit of commercial bank, तो देखेगी इसमें क्या कि लोगों के सेविंग अकाउंट में कितना पैसा पड़ा हुआ है, क्लियर है। Other deposit with RBI, other deposit with RBI के अंदर आपके पास में कि इन बैंकों को जो डिपॉजिट कुछ आरबीआई के पास में भी रहते हैं, क्लियर है ना। तो ये सारी चीजें कहां कैलकुलेट होंगी आपकी एम वन में। जो कमर्शियल बैंक होते हैं ना, ये भी अपना एक अमाउंट आरबीआई में जमा करवाते हैं। ये सारा क्या होगा आपका एम वन होगा। एम टू, एम टू में एम, अब आपको क्या लग रहा है एम वन को, एम वन में हमने घरों में पैसा देख लिया, इनके सेविंग अकाउंट में पैसा देख लिया, और आरबीआई के पास में इन बैंकों ने कितना पैसा रखा वो भी देख लिया हमने, है ना। क्या आपको लगता है कि हमने पूरे इकोनॉमी के पैसे को काउंट कर लिया? नहीं, क्योंकि इस एम वन के अलावा भी, इस एम वन के अलावा भी कुछ पैसे और रह जाते हैं, ऐसे saving deposit with the post office saving bank. क्योंकि यहां पर आपने जो है ना, लोगों का पैसा सिर्फ कमर्शियल बैंक में जमा नहीं होता है, लोगों का पैसा पोस्ट ऑफिस में भी जमा होता है। नहीं होता जमा पोस्ट ऑफिस में? नहीं पता, लेकिन पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस देखा है आपने? पोस्ट ऑफिस भी कभी जीवन में नहीं देखा? डाकघर, पोस्ट ऑफिस देखा है? डाकघर है कहां पर है शकूरपुर में? कहां पे देखा है आपने? नहीं देखा। अभी आप I block से निकलेंगे ना जब वहां से, तो यहाँ पे पोस्ट ऑफिस है, ठीक है। पोस्ट जहां से चिट्ठी उट्ठी डालते थे, पोस्ट ऑफिस का क्या काम होता है? चिट्ठी वगैरह जहाँ टिकट वगैरह लेते हैं, होता है ना पोस्ट ऑफिस। तो इसके अंदर आप जाएंगे ना तो आप बोलेंगे मेरा सेविंग अकाउंट ओपन कर दो, तो आपका अपना सेविंग अकाउंट ओपन हो जाएगा, जैसे बैंकों में अकाउंट ओपन होता है। क्लियर है, समझ गए? तो इस पोस्ट ऑफिस में आपके लोगों के डिपॉजिट्स भी होते हैं, हमारे हम सबके बहुत सारे डिपॉजिट्स होते हैं, आपकी फैमिली के भी, मैं अपने फैमिली से पूछेंगे तो उनके कुछ ना कुछ डिपॉजिट में भी पोस्ट ऑफिस में होंगे। बात समझे या नहीं समझे? भाई समझ रहे हो क्या पढ़ा रहा हूं? तो पोस्ट ऑफिस को लेकिन कमर्शियल बैंक नहीं कहते, बैंक, बैंक नहीं कहते पोस्ट ऑफिस को, बैंक नहीं। अब बोलोगे यार बैंक में पैसा डिपॉजिट होता है, पोस्ट ऑफिस में पैसा डिपॉजिट होता है, तो दोनों बैंक ही तो वे नहीं बच्चे। पोस्ट ऑफिस बैंक वो होता है जो कि पैसा पब्लिक का डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है और पब्लिक को लोन भी देता है। पोस्ट ऑफिस लोगों के डिपॉजिट को रखता है लेकिन लोन नहीं देता है। अब बोलोगे यार फिर प्रॉफिट कैसे कमाती है? ये गवर्नमेंट का, आ, एक है, एक डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट का। ये गवर्नमेंट इस पैसे को यूटिलाइज करती है अपने, आ, फॉर्म के लिए, जो गवर्नमेंट इंडस्ट्री है उसके लिए। गवर्नमेंट अपने हिसाब से इसको स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट कर देती है हमारे पैसे को, उससे गवर्नमेंट मोटा कमाती है, उसमें से हमें इंटरेस्ट भी देती है। तो गवर्नमेंट इस पैसे से लोन दे करके उस इंटरेस्ट से हमें इंटरेस्ट नहीं देती है, इसको इन्वेस्ट करती है हमारे पैसे को और उससे हमें इंटरेस्ट देती है। तो ये भी प्रॉफिट कमाती है, बट इसको बैंक इसलिए नहीं कहते क्योंकि ये लोन नहीं देती है। बैंक वो है जो पब्लिक के डिपॉजिट को एक्सेप्ट करती है, उसके रिस्पेक्ट में लोन देती है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो आपको लग रहा था एम वन में भैया सारे पैसे हमने जोड़ लिए, घरों के पैसे जोड़ लिए, इनके सेविंग अकाउंट के कमर्शियल बैंक के पैसे जोड़ लिए हमने, और इन बैंकों ने जो आरबीआई में रखा रख रखा वो पैसे देख लिए हमने, तो सारे पैसे जुड़ गए। नहीं, अभी भी बहुत बड़ा भाग आपने करेंसी में काउंट ही नहीं किया, वो पैसा जो पोस्ट ऑफिस में लोगों का जमा है। तो इसलिए आपका एम वन तो रहेगा रहेगा, और इसमें बस पोस्ट ऑफिस वाली सेविंग को भी अगर आप मिला लोगे तो ये आपका एम टू बन जाएगा। तो एम वन तो पता है क्या होता है, पता लगा एम वन क्या होता है, और एम टू क्या होता है? M one M two equals to M one plus M one plus this one, इसको एम टू कहते हैं। क्या आपको क्या लग रहा है, पैसे आ गए? क्लियर है आपके? आप देखिएगा एम वन, अब एम थ्री क्या होता है? एम थ्री आपका एम वन लेता है, ठीक है। एम थ्री क्या रहता है? एम थ्री में आपका एम वन रहेगा, लेकिन अभी भी एक पैसा काउंट नहीं हुआ है। फिक्स्ड डिपॉजिट कहां कहीं पे काउंट हुआ है क्या? यहां पे कौन सा डिपॉजिट था? डिमांड डिपॉजिट, वो जो कि आपके सेविंग अकाउंट में जो अंदर बाहर वाले में रखते हो, जो पैसा जिसको जब मर्जी निकाल सकते हैं एटीएम से। आप अपने एफडी को एटीएम से निकाल सकते हो? नहीं निकाल सकते। तो ये डिमांड डिपॉजिट मतलब जो कि आपके पास में सेविंग अकाउंट में पैसा पड़ा रहता है बाहर। क्लियर है? लेकिन डिमांड डिपॉजिट का मतलब नेट टाइम डिपॉजिट भी कहते हैं इसको, टाइम डिपॉजिट भी कहते हैं और इसको एफडी भी कहते हैं, ठीक है, फिक्स्ड डिपॉजिट, बात समझिए, एफडी। तो ये आपके पास में एम वन रहेगा, प्लस में लोगों फिक्स्ड डिपॉजिट तो काउंट ही नहीं करा। अगर आप एम वन लेकर के बैठते तो आपका पोस्ट ऑफिस वाला पैसा रह जाता, और चलो एम टू भी ले लिया आपने तो अभी भी आपने करेंसी काउंट करना आपने भूल गए, वो करेंसी कौन सी है? फिक्स्ड डिपॉजिट, ठीक है। तो M one plus net time deposit, फिर इसमें है ना एम थ्री के अंदर ध्यान रखिएगा, पोस्ट ऑफिस वाली सेविंग को इंक्लूड नहीं करते जब भी गवर्नमेंट एम थ्री को काउंट करती है तो। क्लियर है जी? Net time deposit with banks, clear है, इसमें सिर्फ टाइम डिपॉजिट को लेती है। एम फोर में एम थ्री, एम थ्री तो आएगा ही आएगा। एम थ्री में क्या आता है पता है ना आपको? एम वन और टाइम डिपॉजिट, और total deposit with the post office saving bank excluding the एनएससी। अब एनएससी के बारे में बताएंगे, पहले आप ये देखिएगा total deposit with the post office saving bank. तो आपका एम फोर में क्या रहेगा? अब एम फोर में आपके पास में एम थ्री, एम थ्री कैसे होगा पता है आपको? एम वन, ठीक है, प्लस एफ डी, ठीक है, क्लियर है, एम थ्री और प्लस दिस वन, क्लियर है, और ये क्या होगा आपका एम फोर, ठीक है। तो एम फोर कैसे बनता है, बनेगा आपको एम वन लेना पड़ेगा, आपको एफ डी लेना पड़ेगा और आपको total deposit with the post office saving bank excluding NSC, ठीक है ना, क्लियर है। तो यहां पर आपके पास में एम वन में क्या क्या लिया, तीन, घरों में पैसा, बैंकों में बाहर पैसा, डिमांड डिपॉजिट, और इन बैंकों का आरबीआई के पास में पैसा, ये बैंक आरबीआई जमा करवाते हैं, तीन डिपॉजिट। एम टू में एम वन रहेगा रहेगा शामिल, और post office saving, post office की सेविंग। एम थ्री में सब में आपके पास में है, एम थ्री में आपके पास में एम वन है और इस पे क्या रहेगा आपके पास में एफ डी आ जाएगा। तो आपके पास ये तो आसान है, M one and M two. M three में बस आप देख लीजिएगा, एम थ्री में एम वन रहेगा और आपके पास में टाइम डिपॉजिट रहेगा, और एम फोर में एम थ्री रहेगा और एम थ्री के साथ में आपका ये रहेगा। और एम थ्री तो पता नहीं कैसे बनता है, एम वन प्लस दिस, और आपको पता है ना एम वन कैसे बनता है, दिस वन। क्लियर है जी, समझ में आया आपको? तो इस तरीके से हम अपने money supply को मेजर कर सकते हैं। सबसे ज्यादा लिक्विडिटी किसमें पाई जाती है? लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है? लिक्विडिटी का मतलब कि जिसको आप कभी भी आप ट्रांजेक्शन में यूज कर सकते हैं, लिक्विडिटी का मतलब ये होता है। तो एम वन सबसे ज्यादा लिक्विडिटी पाई जाती है, क्यों? इसको आप ट्रांजेक्शन में कभी भी यूज कर सकते हैं, ट्रांजेक्शन में कभी भी यूज कर सकते हैं, बात समझे ना। तो सब जितने ज्यादा इसका, इससे कम लिक्विडिटी, इससे कम, और सबसे लास्ट में कम लिक्विडिटी होती है। क्लियर है? तो ये मेरा क्या था, ये मेरा था money supply. अब
पोस्ट ऑफिस में जैसे जो पैसा जमा करते हैं और बैंकों में जो जमा, इंटरेस्ट दोनों दे रहे हैं, बेनिफिट ज़्यादा किसमें होता है या इक्वल लेवल?
हम्म अब क्वेश्चन इन्होंने पूछा कि भैया पोस्ट ऑफिस में ही पैसे डिपॉजिट करते हैं, बैंक में भी डिपॉजिट करते हैं, तो दोनों में ज़्यादा बेनिफिट पब्लिक के लिए किसके पास में है? वो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट को कंपेयर करना पड़ता है, क्योंकि हर बैंक अपने अपने हिसाब से एफडी पे कुछ रेट देता है, कोई दूसरा बैंक कुछ रेट देता है। बहुत बहुत बड़ा चेंजेस नहीं होता है, पॉइंट फाइव पॉइंट वन का होता है, लेकिन अगर एक परसेंट का भी फर्क पड़ता है तो बहुत बड़ा फर्क होता है। और आपका दस लाख भी है तो इस पर बहुत बड़ा इंपैक्ट आपका पड़ गया है, दस हजार रुपये पड़ गया आपका एक परसेंट का मतलब दस हजार रुपये का फर्क आ गया। तो आप कंपेयर करेंगे, जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, पोस्ट ऑफिस आपके कमर्शियल बैंक से ज्यादा इंटरेस्ट पे करता है। पोस्ट ऑफिस कमर्शियल बैंक से ज्यादा इंटरेस्ट आपको पे करता है। पोस्ट ऑफिस की स्कीम भी है कि पैसा दस साल में वो डबल भी हो जाता है, दस साल चार महीने में। अगर आप दस लाख रुपए या मान लो आपने आप दस लाख रुपए आपके पास में है, तो आपने उसको इधर उधर नहीं रख करके आपने पोस्ट ऑफिस दस साल के लिए फिक्स कर दिया, तो दस साल बाद आपको बीस लाख रुपए दे देंगे।
कुछ ये स्कीम है, मंथली इंटरेस्ट, वो सॉरी किसान पत्र, कुछ ऐसी स्कीम है इसका। प्लस में पोस्ट ऑफिस थोड़ा सा ज़्यादा सिक्योर रहता है क्योंकि ये पूरा गवर्नमेंट, प्योर गवर्नमेंट रहता है। बैंक को एज अ कंपनी की तरह काम करती है बैंक। जनरली हम देखते हैं बैंक दिवालिया हो गया, ये हो गया, वो हो गया, बट पोस्ट ऑफिस का ऐसा सीन नहीं है, वो प्योर गवर्नमेंट है पोस्ट ऑफिस। तो पोस्ट ऑफिस कहीं नहीं जाता एक तरीके का, तो थोड़ा सा ज़्यादा safe and site post office.
Transaction से पैसा निकालना है तो पोस्ट ऑफिस में जाना पड़ेगा।
हाँ, बस ये है कि लोग बैंकों को इसलिए रेफर करते हैं क्योंकि फैसिलिटीज़ ज़्यादा बैंकों में रहती है।
कमर्शियल बैंक में तो मतलब
पोस्ट ऑफिस में आपको एसी नहीं मिलेगा, बैंकों में आपको एसी मिल जाएगा, ठीक है ना। आपको पोस्ट ऑफिस में पैसा निकालने के लिए जाना पड़ेगा। खैर आजकल पोस्ट ऑफिस ने एटीएम भी अपना इशू कर दिया है, एटीएम पोस्ट ऑफिस ने इशू कर दिया, चेकबुक भी इशू कर दिया, बट पहले नहीं था ये। लेकिन जनरली गांव वगैरह में जाओगे ना तो लोगों को ज़्यादातर बैंकों को प्रेफर नहीं करते हैं, पोस्ट ऑफिस प्रेफर करते हैं भारत के अंदर। पोस्ट ऑफिस में लंबी लंबी लाइनें होती हैं, वो जो, जो मेट्रो शहर होते हैं वहाँ बैंकों का ज़्यादा रोल है देखा जाए तो। क्लियर है? आइए इसी बात को मेजर ऑफ money supply को हम पढ़ते हैं जरा। M one, it is the first and basic measure of money supply. M is the most liquid measures of money supply as all the components are the easily used as the medium of exchange. M one के जितने भी कंपोनेंट्स थे उसको आप मीडियम ऑफ एक्सचेंज में बड़ी जल्दी से यूज में ला सकते हो। जो घर में पैसा पड़ा है, जो बैंक में पैसा पड़ा हुआ है, फटाफट, इसलिए इसको मोर लिक्विडिटी कहते हैं। M one currency and coins with the public, जो घरों में हाउस होल्ड में पैसा पड़ा हुआ है, plus demand deposit of commercial bank, जो आपके सेविंग अकाउंट में पा-, पैसा रखा हुआ है बाहर, और अदर डिपॉजिट विद आरबीआई। इन सब चीजों को अगर आप मिला देंगे, तीनों चीजों को मिला देंगे आप, तो आपका एम वन बन जाएगा। क्लियर है बात, समझे क्या कह रहा है? Other deposit with reserve bank RBI include deposit held by the RBI behalf of the foreign banks and government, public finance institutions. Clear है? World bank, IMF. However, it does not include deposit of the Indian government and the commercial bank with RBI. एक अच्छी बात क्या रखा है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताया हुआ है। एम वन में क्या आता है? एम वन में थोड़ा सा वहां पे मैंने एक गलत बात, अ, थोड़ी सी बोल दी है, बट कोई बात नहीं, करेक्ट लीजिए। एम वन में currency and coins with public, demand deposit of a commercial bank, ठीक है, और अदर डिपॉजिट विद आरबीआई। अब आरबीआई में क्या क्या डिपॉजिट होता है, एक आरबीआई होता क्या है वो समझिएगा। हर कंट्री में बैंक को इशू करने की अथॉरिटी, सॉरी करेंसी को इशू करने की अथॉरिटी एक ही बैंक को मिलती है। अब एसबीआई अपने नोट छाप रहा है हरा, कोई पीला छाप रहा है, कोई काला छाप रहा है, इस बीच में मैंने सतरंगी छाप के चला दिया, तो ऐसे नोट नहीं चलता ना, उसमें यूनिफॉर्मिलिटी होनी चाहिए ना कि एक जैसा होना चाहिए, तो इसलिए अथॉरिटी एक को ही मिलती है। तो सरकार एक ऐसा बैंक डेवलप करती है जो कि करेंसी इशू करती है और इन कमर्शियल बैंक को कंट्रोल करती है ताकि लोगों का पैसा लेके भाग ना जाए। तो ऐसा एक बड़ा बैंक, एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन डेवलप करती है गवर्नमेंट जो कि पैसा भी छापेगी और इन सभी कमर्शियल बैंकों को अपने कंट्रोल में भी रखेगी, इस पर निगरानी, इस पर मॉनिटरी भी रखेगी। तो उस बैंक को जो गवर्नमेंट बनाती है उस बैंक को हम सेंट्रल बैंक कहते हैं, और जो हमारे देश का ऐसा सेंट्रल बैंक जो हमारे करेंसी छापती है उसका नाम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, शॉर्ट में उसको हम आरबीआई कहते हैं।
ठीक है जी, क्लियर है। तो अब एक इस पे पॉइंट कह रहा है अदर डिपॉजिट विद आरबीआई। तो आरबीआई में बहुत सारे डिपॉजिट्स होते हैं, आरबीआई में बहुत सारे डिपॉजिट होते हैं बच्चे। अगर मैं बात करूं तो आरबीआई में कहां कहां से पैसा आता है? आरबीआई में एक तो गवर्नमेंट पे जो टैक्स का पैसा आता है, गवर्नमेंट मोदी जी अपने घर में लेके थोड़ी रखते हैं उसको, जो टैक्स का पैसा कोई नेता घर में थोड़ी होता है, वो कहाँ जाता है? आरबीआई में डिपॉजिट होता है। जो फॉरेन बैंक से पैसे आते हैं वो कहाँ जाएगा? अगर इस देश की गवर्नमेंट दूसरे देश की गवर्नमेंट से पैसे लेती है, लोन लेती है, कुछ भी लेती है, वो थोड़े कट्टे में सिल करके वो नेता को भेज देंगे, वो आ रहे हैं अमेरिका से तो सर पर उठा के ला रहे हैं पैसा, वो बैंकों में ट्रांसफर होता है ना वो। तो आरबीआई में ये पैसा डिपॉजिट होता है, क्लियर है। आरबीआई में जो वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक से जो पैसा आता है आरबीआई में ये डिपॉजिट होता है, क्लियर है। आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये दोनों लगभग लगभग एक जैसा काम करते हैं। वर्ल्ड बैंक क्या है? वर्ल्ड बैंक दुनिया का बैंक, ऐसी कंट्री जो लगभग लगभग दिवालिया के कगार पे आ जाती है, उसको कहीं से कर्जा नहीं मिलता है, तो वो वर्ल्ड बैंक के पास जाता है और कहता है कि भैया मुझे लोन दे दो। जैसे अभी पाकिस्तान की सिचुएशन है तो वर्ल्ड बैंक से उधार मांग रही है, तो वर्ल्ड बैंक अपने कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस रखती है कि भैया आप हमारा पैसा लौटाओगे कैसे? अगर आप मुझसे उधार मांगते हो तो मैं आपसे पहले तो ये कहूँगा मैं दे तो दूंगा उधार, आपकी भलाई के लिए ही हूँ मैं, मेरा काम ही है, लेकिन आप मुझे वापस लौटाओ कैसे मुझे वो बताओ, आप तो कमाते नहीं हो तो मेरा पैसा डुबाओगे। तो एक काम करो, आपको प्रॉमिस करना पड़ेगा, आपको काम करना पड़ेगा, फिर मैं आपको उधार दे दूंगा, जिससे कि आप जब कमा लोगे तो फिर मुझे वापस कर देना। अगर आप मेरी बात को फॉलो करोगे तो मैं आपको उधार दूंगा, ठीक है। ऐसे ही वर्ल्ड बैंक होता है, जो कंट्री दिवालिया होती है उस कंट्री में कुछ इकोनॉमी रिफॉर्म्स की नीड होती है, मतलब कि आर्थिक सुधार की जरूरत होती है, तो वर्ल्ड बैंक उसको सजेस्ट करती है कि आपको ये ये चीजें आप, आपको अप्लाई, ये इन पॉलिसी को अडॉप्ट करना है। जैसा कि आपने अपने इंडियन इकोनॉमी के अंदर भी आपने पढ़ा है कि वर्ल्ड बैंक ने जो है आ, कुछ रिफॉर्म्स, इकोनॉमी रिफॉर्म्स हुए थे, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है ना। हाँ, तो ये कुछ जो सजेशन दिया था, तो वर्ल्ड बैंक कुछ सजेशन देगी इकोनॉमी को देखते हुए ताकि इकोनॉमी स्टेबल हो जाए, बाद में मेरा पैसा मुझे वापस मिल जाएगा। हाँ, कुछ नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट जरूर चार्ज करती है बैंक, कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट जरूर चार्ज करेगी वर्ल्ड बैंक उस कंट्री से, बट काफी कम रहेगा वो रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो इस तरीके से वर्ल्ड बैंक का भी पैसा हमारे सेंट्रल बैंक पे आएगा। अब वर्ल्ड, मुझे पाकिस्तान को नीड है तो पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक के पास में वर्ल्ड बैंक पैसा दे देगा। तो आरबीआई के पास, सेंट्रल बैंक के पास में, हम, हमारा सेंट्रल बैंक का नाम आरबीआई है, तो गवर्नमेंट का पैसा भी होता है, फॉरेन बैंक का भी पैसा होता है, वर्ल्ड बैंक का भी पैसा होता है, और सेम यही काम इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड भी करता है, जिसका काम है कि कंट्री को फंड देना, ठीक है। लेकिन इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा हाई होता है। इसका, इसका मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना, इसका मोटिव क्या होता है? पब्लिक वेलफेयर, मतलब कि देश की, देश का, दुनिया का भला हो, दुनिया का डेवलपमेंट हो। तो इन सब के पैसे सेंट्रल बैंक के पास में आते हैं। तो इसी सब पैसे को क्या कहा गया, और सेंट्रल बैंक में और भी पैसा आता है, सेंट्रल बैंक के पास एक पैसा और भी आता है, अदर बैंक जो आपके पास में आरबीआई, जो एसबीआई है, यस बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, इन सबको भी अपना एक फिक्स कुछ आपका पैसा जो है अपने सेंट्रल बैंक के पास में डिपॉजिट रखना पड़ता है, ठीक है ना। अदर बैंक का पैसा भी कुछ रखते हैं, ये नहीं कि सारा पैसा उठा रख देते हैं, दस बीस परसेंट के आसपास कि लाख रुपए तो उसमें से बीस हजार रुपये यहाँ जमा करवा दिया, कल के दिन पब्लिक का पैसा अगर भाग जाए लेकर के तो कुछ तो कंपनसेशन पब्लिक को मिल पाए, समझे नहीं समझे? तो कह रहा है कि अदर डिपॉजिट विद आरबीआई में ये शामिल है, ये शामिल है, ये शामिल है, ये शामिल है, लेकिन ये शामिल नहीं है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो एम वन में क्या क्या है? एम वन में क्या क्या है? एम वन में, uh, currency and coins with public, जो घरों में पैसा पड़ा हुआ है, demand deposit of a commercial bank, जो बैंकों में आपके सेविंग अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है, and other deposit with RBI. अब नोट डाल रहा है, other deposit with Reserve Bank of India RBI include deposit held by the RBI on behalf of the foreign banks and the government, public financial institutions, World Bank, IMF etcetera. However, it does not include the deposit of the Indian government and the commercial bank with RBI. Clear है ना? Indian government and commercial bank RBI, इन पैसों को नहीं रखता है, सॉरी इन दो पैसों को नहीं रखता है, समझे नहीं समझे? इंडियन गवर्नमेंट और आपके पास में किसका, अदर बैंक के डिपॉजिट को। ये क्या हो गया मेरे पास में? अब बात करते हैं एम टू की। ये बात समझ में आया नहीं आपको? एम वन क्या क्या करता है? बात करते हैं हम एम टू की। इतने ज्यादा पेज कैसे खुल गए? एम टू, एम वन तो रहेगा ही, एम वन में क्या रहेगा बताइए जरा, एम वन में क्या क्या रहेगा?
सर हम अपना
Currency and coins with public, demand deposit और अदर डिपॉजिट इन आरबीआई, ठीक है ना। और एम टू में एम वन तो रहेगा रहेगा, ठीक है, एम टू में एम वन तो रहेगा रहेगा, plus saving deposit with the post office and saving bank. बात समझे? तो क्या रहेगा आपके पास में एम टू में एम वन तो रहेगा रहेगा, और प्लस में जो पोस्ट ऑफिस में जो सेविंग है वो भी रहेगा, क्योंकि एम वन में तो वो सेविंग तो आ गया जो अपने बैंकों में रखा हुआ है, लेकिन पोस्ट ऑफिस वाला सेविंग आपका अभी तक नहीं हुआ है शामिल। तो पोस्ट ऑफिस वाला सेविंग को भी एम वन में डाल दोगे, उन तीन चीजों में एक चीज और ऐड कर दोगे पोस्ट ऑफिस का सेविंग, तो वो एम टू बन जाता है फिर आपका। समझे? क्लियर है? समझ में आया आपको? अब यहां पर एम थ्री, एम थ्री में क्या है आपका एम वन है, नेट टाइम डिपॉजिट, एक एफ डी भी आ गया। एम वन वही तीन टर्म्स और प्लस में एक चीज और मिला दोगे तो आपके पास में टाइम डिपॉजिट आपका एम थ्री हो जाएगा, ठीक है। और एम फोर में एम थ्री रहेगा, एम थ्री पता क्या है? And total deposit with post office and saving account. तो ये आपके पास में टोटल में measures of money था, like एम वन एम टू तक आ जाता है, ज़्यादा नहीं आता है आपका, ठीक है ना। Measures of money supply, तो क्या क्या हमने पढ़ा है इसके अंदर उसको देख लीजिएगा, चैप्टर में क्या क्या था हमारे।
सबसे पहले क्या क्वेश्चन था हमारे पास में? सबसे पहले क्वेश्चन हमारे पास में था what is the barter system पढ़ा हमने, लिमिटेशन ऑफ बार्टर सिस्टम पढ़ लिया हमने, और लिमिटेशन ऑफ बार्टर सिस्टम के हर एक पॉइंट्स को समझने के बाद हमने what is money को अच्छे से समझा। उसके बाद फंक्शन ऑफ money का क्या काम है वो समझा हमने। उसके बाद हमने एवोल्यूशन ऑफ money के money किस तरीके से डेवलप हुई। उसके बाद हमने जो है, अ, what is the fiat money हमने ये कवर करा है, और money का मोटिव क्या रहता है होल्ड करने का ये पढ़ा है हमने। इसके बाद हमने जो है measures of money supply हमने पढ़ लिया है इस पर। क्लियर है जी? तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा।